नमस्ता हरचर हट के इंदी में आपका एक बार फिर से स्वागत करती है दोस्तों घर की चछत पर भूल से भी इन सामानों को नहीं रखना चाहिए बहुत से घरों में आपने देखा होगा घर की चछत पे बहुत सारा सामान रखा होता है यदि आपके चछत पे भी इन में से कोई सामान है तो आज ही अठा दे वरना मातललक्ष में रूट जाती है घर की बरकत रूख जाती है घर में आज दिन लड़ाई जगड़े होते हैं बहुत सारी समस्तायाने लगती है आखिर ऐसा क्यों होता है आए हम आपको बताते है घर के अंदर तो हर कोई साफ सफाई करक्र रखता है लेकिन उन हिस्सों पर ध्यान नहीं देते है जहां आवगमन कम होता है जैसे बात करेगी चछत की यहां ऐसा समान रख दिया जाता है जिसका घर में प्रयोग नहीं होता या फिर सीधे समझे तो कबार जैसी चीजों को यहां रख कर लोग भूल जाते है जो तिस के अनुसार घर की चछत को भी साफ सुतरा रखना चाहिए कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए यदि आप घर में इन चीजों को रखेंगे चछत पर तो ये बेदी आशुब मानी जाती है आखिर ऐसी कौन कौन सी चीज़े है दोस्तों वास्तों के अनुसार घर की चछत पर अनुपियोगी सामान रखने से घर में नकरात्मक शक्तिया तो हावी होती है इस घर में रहने वाले सदस्यों के स्वास्त पर भी बुरा सर बढ़ता है बलकि इसके साथ साथ देवी लक्ष्मी भी रूड जाती है और हमें सद्धन की हानी घर में होती रहती है जोतिस के अनुसार घर की चछत को साफ सुतरा ही रखना चाहिए कुछ चीजों को रखना बहुत ज़्याद अशुब होता है आईए जानते हैं कौन सी वे चीज़े पहली चीज़े मटके और टूटे को गमले घर की चछत पर लोग अकसर मटके और टूटे फूटे गमले रख देते हैं ये बहुत अशुब माने जाते हैं इनको घर से तुरंती हटा देना चाहिए दूसरी चीज़े कबार घर की चछत पर किसी प्रकार का कबार न रखे लोग क्या करते हैं पूरे साल का इखटा कबार चछत पे रखते चले जाते हैं ऐसा नहीं करना चाहिए तीसरी चीज़े पत्ते घर के आसपार यदि आपके पेड़ पत्ते हैं तो अपनी छट पर पेड़ के पत्ते खटे ना होने दे उन्हें नियमित रूप से साफ करते रहना चाहिए चौती चीज़ बांस घर की छट पर बांस रखना भी बेहद रशूप बाना जाता है घर की छट पर कभी भी बांस नहीं रखने चाहिए पांचवी चीज़ ज़ाड़ू घर की छट पर ज़ाड़ू भी नहीं रखने चाहिए बहुस्ते लोग घर की छट पर ज़ाड़ू लगा के वहीं रख देते हैं लेकिन छट पर कभी भी ज़ड़ू नहीं रखी जाती है चटी चीज है रसी घर की छट पर कपड़े सुखाने की रसी बांद दे लेकिन किसी प्रकार की रसी है उसके बंच नहीं रखने चाहिए यानि रसी के बंडल नहीं रखना चाहिए साथवी चीज जंग लगा हुआ सामान जंग लगा हुआ लोही का कोई भी सामान और टूटी फूटी साइकल या कोई अन्य लोही के खेलोने या सामान वे घर की छट पे ना रखें अगर वे खराब हो गए हैं सो उन्हें तुरंती बेच देना चाहिए आठवी चीज लकड़ी के सामान च्छत पर किसी प्रकार की बेकार लकड़ी के सामान न रखें ऐसा करने से घर में अशुबता आती है नौवी चीज रद्दी घर की च्छत पर अखवार ये कौपी किताब जैसी रद्दी भी नहीं रखने चाहिए यानि की कुल मिलाकर घर के च्छत पर किसी भी प्रकार की रद्दी लकड़ी जंग लगा हुए समान रसी बास जाड़ू पत्ते कबाड़ आदी तूटे फूटे खिलाओने गमले आदी बिलकुल भी न रखें ऐसा करने से घर में घर का जो भी वास्तु सास्तु होता है वे बिकड़ जाता है और घर में लाग कोशिसों के बाद भी बरकत नहीं हो पाती तरक की नहीं हो पाती वैक्ती परिशान रहने लगता है इसलिए इस वीडियो को यदि आप देख रहे हैं तो आज ही घर से आपको पसंद आई होगी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरू करते ना दोस्तों के साथ इसको शेर करने ना बूलना चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर पहला एकन जरू दो दो दिया धन्यवार